अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, आज हम डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। अब कार्बोहाइड्रेट्स को तीन मेजर ग्रुप्स में क्लासिफाई किया जाता है, मोनोसेक्राइड, ओलिगोसेक्राइड और पॉलीसेक्राइड। तो बेसिकली हमारा टॉपिक है आज Monosaccharides, ठीक है। अब मोनोसेक्राइड होते क्या हैं, इनकी केमिकल नेचर, इनकी क्लासिफिकेशन और ये सोल्यूशन में कैसा बिहेव करते हैं, और सबसे सिंपल एग्जांपल कार्बोहाइड्रेट्स की ग्लूकोज के बारे में हम स्टडी करेंगे इस टॉपिक में। अब Monosaccharides स्वीट इन टेस्ट होते हैं, इनका टेस्ट स्वीट होता है, सोल्यूबल इन वाटर होते हैं, इनका जनरल फार्मूला C H two O N है, ठीक है। इनको मज़ीद हाइड्रोलाइज नहीं किया जा सकता क्योंकि ये सबसे पहले सिंपल है, इनको मज़ीद हाइड्रोलाइज नहीं किया जा सकता। अब देखते हैं इनकी केमिकल नेचर। जो मोनोसेक्राइड हैं पॉली वो पॉली पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स दोनों में से एक हो सकते हैं। अब मोनोसेक्राइड में तमाम कार्बन के पास हाइड्रोक्सिल ग्रुप होगा सिर्फ एक के अलावा, बाकी तमाम के पास OH यानी हाइड्रोक्सिल ग्रुप लाजमी होगा। अब जिस कार्बन के पास हाइड्रोक्सिल ग्रुप ना हुआ उसके पास या तो एल्डो ग्रुप होगा एल्डिहाइड या कीटो ग्रुप होगा कीटोन्स। अब जिन के पास एल्डो ग्रुप हुआ उनको एल्डो शुगर और जिनके पास कीटो ग्रुप हुआ उनको कीटो शुगर कहेंगे। अब देखते हैं Monosaccharides की क्लासिफिकेशन। Monosaccharides में तीन से लेकर सात तक कार्बन की तादाद होती है। इसी क्वांटिटी की बुनियाद पर इसको क्लासिफाई किया क्लासीफाई किया जाता है, ठीक है। सबसे पहले है जी ट्राइओज यानी तीन कार्बन। अब देखते हैं उसकी स्ट्रक्चर कैसी होगी। ये है ट्राइओज, एक दो तीन, तीन कार्बन। ये हमारे पास ग्रुप है एल्डिहाइड, ठीक है, इसी वजह से इसको एल्डो शुगर कहते हैं। अब यहाँ आ जाते हैं एक दो तीन कार्बन और यहाँ ग्रुप लगाया हमने कीटो, इसको कहते हैं कीटो शुगर। अब इसको कहेंगे एल्डो शुगर यानी ग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है। अब इसको डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन। अब आगे देखते हैं जी टेट्रोज यानी चार कार्बन।
टेट्रोज, एक दो तीन चार। यहाँ हमने लगाया एल्डो शुगर, एल्डो ग्रुप, तो इसको कहेंगे एल्डो शुगर। एक दो तीन चार, दूसरी एग्जांपल है जिसमें चार कार्बन है, यहाँ हमने कीटो ग्रुप लगाया है, इसको कहेंगे कीटो शुगर, ठीक है। ये टेट्रोज रेयर इन अर्थ होते हैं, सम बैक्टीरिया में पाए जाते हैं। अब आगे है जी पेंटोज, यानी फाइव कार्बन। पेंटोज देखते हैं इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा। एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन, ठीक है। यहाँ हमने एल्डो ग्रुप लगाया है तो इसको एल्डो ग्रुप कहेंगे, एल्डो शुगर। और दूसरी एग्जांपल है, इसमें भी एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन, यहाँ हमने कीटो ग्रुप तो इसको कहेंगे कीटो शुगर। बस इसका नाम होगा एल्डो शुगर का राइबोज और कीटो शुगर का नाम होगा राइबोलोज। अब इससे आगे है जी हेक्सोजेस, यानी छः कार्बन। अब इसका स्ट्रक्चर ऐसा होगा, एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन। यहाँ हमने एल्डिहाइड ग्रुप लगाया है तो एल्डो शुगर। और इसकी दूसरी एग्जांपल ये वाली है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन पूरे हो गए, ठीक है। अब यहाँ हमने कीटो ग्रुप लगाया तो इसको कीटो शुगर कहेंगे। अब इस स्ट्रक्चर को यानी एल्डो शुगर हेक्सोजेस को ग्लूकोज कहेंगे। इसमें हमें तब्दीली ये करनी है कि जब थर्ड कार्बन होगा उसमें हमने हाइड्रोजन की पोजीशन चेंज करनी है, ठीक है। दूसरे पर हमने हाइड्रोजन यहाँ लगाया है तो तीसरे कार्बन पर सिर्फ तीसरे पर चेंज करनी है, बाकी सेम ही रहेगी। यहाँ हाइड्रोजन यहाँ उठा के यहाँ, यहाँ से यहाँ आ जाएगा और हाइड्रोजन हाइड्रोक्सिल ग्रुप यहाँ से यहाँ आ जाएगा। इसी तरह इसमें भी ऐसी चेंजिंग करनी है, तो इसको कहते हैं कीटो शुगर, कहते हैं फ्रक्टोज। अब आगे बढ़ते हैं जी, देखते हैं Monosaccharides जब सॉल्यूशन में होते हैं तो कैसा बिहेव करते हैं। वो बनाते हैं रिंग स्ट्रक्चर। जब सॉल्यूशन में चले जाएंगे मोनोसेकेराइड तो रिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे। अब देख फ्यूरानोज रिंग, राइबोज जो है ना, राइबोज जब ये सॉल्यूशन में जाएगी तो फाइव कॉर्नर वाली रिंग बनाएगी जिसको राइबो फ्यूरानोज कहते हैं, ठीक है। इससे आगे दूसरी जो एग्जांपल है वो है पायरानोज रिंग। जब ग्लूकोज को सॉल्यूशन में डालेंगे तो वो सिक्स कॉर्नर वाली रिंग बनाएगी जिसको हम ग्लूकोपायरानोज देखते हैं। तो देखते हैं इसका स्ट्रक्चर वो कैसा होगा और कैसे हो जाएगा सॉल्यूशन में।
ये है राइबोज, एक दो तीन चार पाँच, एल्डो शुगर भी है, इसको एल्डो शुगर भी राइबोज भी कह सकते हैं। जब इसको सोल्यूशन में डालेंगे तो ये, ये जो एल्डो ग्रुप है ये रिएक्ट करेगा सेकंड लास्ट हाइड्रोक्सिल ग्रुप से, ठीक है। तो ये वाला एच ऑक्सीजन ले लेगा, ठीक है। अब इसकी रिंग्स देखते हैं, ये हमारे पास पहला कार्बन है, ठीक है, ये पहला कार्बन आ गया, तो ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन ने ले लिया था, तो ये ओ एच हाइड्रोक्सिल ग्रुप बन गया, बाकी एच बाकी सेम, ये सेम इधर ही आ गया, बाकी दूसरा कार्बन ये सेम इधर ही आ गया, तीसरा भी सेम, चौथा, अब चौथे में से हमने हाइड्रोजन निकाला था, ठीक है, और ऑक्सीजन आ गई, ऑक्सीजन ये वाली आ गई, और बाकी ये जो हाइड्रोजन बचा ये आ गया, और बाकी ये पांचवा ये हमने साइड पे था तो इसने साइड पे लगा दिया, C H C H two C H two O H hydroxyl group इसके साथ ही आ गया। अब ग्लूकोपायरानोज, इसमें हमने एल्डो शुगर यानी ग्लूकोज लेनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन पूरे। अब इसमें भी सेम ऐसे ही होगा, ये जो एल्डो ग्रुप होगा ये सेकंड लास्ट हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है। ये जो हाइड्रोजन है ये ऑक्सीजन ले लेगा। अब इसमें देखते हैं रिंग कैसे बनेगी। ये पहला कार्बन है, ये पहला कार्बन है, ठीक है। अब ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन आ जाएगा, ये हाइड्रोजन आ गया, ऑक्सीजन हाइड्रोजन हो गए। अब ये एच बचा, ये एच इधर आ गया, ठीक है। अब इसमें भी दूसरे पर दूसरा भी सेम ही है, एच ऊपर हाइड्रोजन ग्रुप नीचे। अब तीसरे कार्बन पर पोजीशन आप चेंज करनी है तो यहाँ एच ओ एच नीचे लगाया है तो यहाँ पर हम ऊपर लगा देंगे, ओ एच हाइड्रोजन नीचे आ गया। अब चौथा सेम ही रहेगा। पांचवें में हमने चूँकि हाइड्रोजन तो सेम ही आ गया ना, बाकी इसमें से हमने एच, एच निकाल दिया था, ऑक्सीजन इधर आ गई, बाकी जो ये जो ग्रुप है कार्बन का ये हमने ऊपर लगा दिया क्योंकि ये अलहदा था, तो C H C H two O H वैसे ही आ गया। अब हम स्टडी करते हैं ग्लूकोज। जब जो सिंपल एग्जांपल है कार्बोहाइड्रेट्स की वो है ग्लूकोज। अब ग्लूकोज फोटोसिंथेसिस की बाई प्रोडक्ट है। 10 ग्राम ग्लूकोज को तैयार करने के लिए 717.6 किलो कैलोरी सनलाइट एब्जॉर्ब करके 10 ग्राम जो ग्लूकोज फोटोसिंथेसिस के ज़रिए तैयार होती है।
अब फ्री स्टेट में हमें कैसे मिलेगी? फ्री स्टेट में फ्रूट्स के अंदर ग्लूकोज फ्री स्टेट में होती है, जैसे फिग्स, अंजीर जिसे कहते हैं, ग्रेप्स, अंगूर, इसके अलावा डेट्स यानी खजूरों में मिलेगी। कंबाइंड स्टेट में इसमें हमें माल्टोज में मिल, माल्टोज में और Glycogen में कंबाइंड स्टेट में ग्लूकोज मिलेगी। अब ग्लूकोज की ब्लड में कितनी तादाद है, कितनी मिकदार है इसकी? 0.08% ग्लूकोज की ब्लड में है। अब कम्प्लेक्स Starch, Cellulose और Glycogen को जब हम हाइड्रोलाइज करेंगे, क्योंकि ये कम्प्लेक्स हैं, इनको हाइड्रोलाइज करेंगे, पानी का वाटर, पा, जो पानी का मालिक्यूल को यूटिलाइज करके, तो हमें ग्लूकोज जो सबसे सिंपल है वो हमें हासिल होगी। तो ये था हमारा टॉपिक। तो आगे हम स्टडी करेंगे ग्लूकोसाक्राइड एंड फर्दर। तो अभी आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और शेयर लाजमी करें ताकि हर नई आने वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप सबसे पहले फ़ायदा उठा सकें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।